आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में टॉप gk इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। इसमें वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ही चुने गए हैं। तो वे बच्चे जो इस चैनल पर नए हों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए बिना रुके हम इसे शुरू करते हैं। पहला आपका प्रश्न है, भारत की खोज किसने की? भारत की खोज किसने की? Vasco da Gama, Fahien, Al Biruni या इब्न बतूता? सही आपका उत्तर होगा option number A, Vasco da Gama ने चौदह सौ अट्ठानबे में भारत की खोज की थी। भारत में वर्तमान में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? भारत में वर्तमान में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तेईस, चौबीस, पच्चीस या छब्बीस? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, पच्चीस। अगला आपका प्रश्न है, ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? साहित्य, सिनेमा, विज्ञान या चिकित्सा के क्षेत्र में? सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, सिनेमा के क्षेत्र में। अगला आपका क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? सतलुज, रावी, झेलम या गंगा? सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, सतलुज। चौथ नामक कर किसके द्वारा लिया जाता था? चौथ नामक कर किसके द्वारा लिया जाता था? मराठों द्वारा, मुगलों द्वारा, अरबियों द्वारा या मेवाड़ द्वारा? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, मराठों द्वारा। चंडीगढ़ का रॉक गार्डन किसने बनाया था? चंडीगढ़ का रॉक गार्डन किसने बनाया था? राजा राम मोहन राय, नेक चंद्र, बाबर या खिलजी ने? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, नेक चंद्र ने। जम्मू किस नदी के किनारे स्थित है? जम्मू किस नदी के किनारे स्थित है? बनास, रावी, यमुना या तवी? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, तवी नदी के किनारे। किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है? शेर, ऊंट, सियार या घोड़ा? ऑप्शन नंबर बी, ऊंट। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। हमारे सौर परिवार में कुल कितने ग्रह हैं? नौ, सात, आठ या दस? सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, आठ। कुल सौर परिवार में आठ ग्रह हैं। मणिपुर की राजधानी है, मणिपुर की राजधानी है इम्फाल, कोहिमा, ईटानगर या हैदराबाद। सही आपका उत्तर होगा option number A Imphal. East India Company का भारत में पहला व्यापार केंद्र किस स्थान पर बना? ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में पहला व्यापार केंद्र किस स्थान पर बना? अहमदाबाद, राजनगर, जामनगर या सूरत? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी सूरत। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल का क्या नाम था? भारत के प्रथम गवर्नर जनरल का क्या नाम था? William George, William Bentinck, Lord Irwin या जॉर्ज डार्विन? सही आपका उत्तर होगा option number B William Bentinck. Congress में गरम दल के संस्थापक कौन थे? कांग्रेस में गरम दल के संस्थापक कौन थे? भगत सिंह, महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक या चंद्रशेखर आजाद? सही उत्तर होगा option number C Bal Gangadhar Tilak. Wealth of Nations पुस्तक के लेखक कौन हैं? वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के लेखक कौन हैं? Pandit Jawaharlal Nehru, Adam Smith, Nelson Mandela या राज बिहारी? सही आपका उत्तर होगा option number B Adam Smith. Bharat में सिंचाई का सबसे महत्वपूर्ण साधन क्या है? भारत में सिंचाई का सबसे महत्वपूर्ण साधन क्या है? नहरें, नदी, वर्षा या तालाब? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए नहरें। विश्व में सेल फोन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में सेल फोन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? भारत है, जापान है या चीन है या रूस है? सही उत्तर होगा आपका आंसर नंबर आपका होगा सी यानी चीन। चीन एक ऐसा देश है जिसके पास सबसे अधिक सेल फोन हैं। भारत को अधिकतम किससे कर आय प्राप्त होती है? भारत को अधिकतम किससे कर आय प्राप्त होती है, यानी टैक्स किससे सबसे अधिक प्राप्त होता है? बिजली से, निगम कर, सेवा कर या आयकर? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, निगम कर से। सुंदर राजन समिति का संबंध किससे है? सुंदर राजन समिति का संबंध किससे है? पेट्रोलियम से, कृषि से, कच्चा तेल से या एलपीजी से? सही आपका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, पेट्रोलियम से। सुंदर राजन समिति का संबंध पेट्रोलियम से है। देश का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? देश का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? कोच्चि, मद्रास, विशाखापत्तनम या मुंबई? सही आपका उत्तर होगा option number C, Visakhapatnam. Das Kapital किस प्रसिद्ध लेखक की किताब है? दास कैपिटल किसकी प्रसिद्ध किताब है? इंदिरा गांधी, कार्ल मार्क्स, चाणक्य या नेल्सन मंडेला? सही आपका उत्तर होगा option number B, Karl Marx. चीनी यात्री फाहियान किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड या कुमार गुप्त के शासनकाल में? सही आपका उत्तर होगा option number C, Chandragupta second के। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति का नाम बताइए। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति का नाम बताइए। आंसर आपका होगा प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। बांग्लादेश की मुद्रा का नाम बताइए। बांग्लादेश की मुद्रा का नाम बताइए। आंसर आपका होगा टका। नील नदी के किनारे कौन सी सभ्यता का विकास हुआ था? नील नदी के किनारे कौन सी सभ्यता का विकास हुआ था? सही आपका उत्तर होगा मिस्र की सभ्यता का। किस स्थान पर महात्मा बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया था? किस स्थान पर महात्मा बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया था? आंसर आपका रहेगा गया। प्रसिद्ध नाटक शकुंतला, प्रसिद्ध नाटक शकुंतला किसने लिखी थी? आंसर होगा महाकवि कालिदास जी ने। कौन सा राज्य भारत के बृहद प्रायद्वीपीय पठार का भाग नहीं है? आंसर आपका होगा मध्य प्रदेश। खैबर दर्रा स्थित है, खैबर दर्रा स्थित है, यह पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है।
कौन सी नदी प्रायद्वीपीय पठार से नहीं निकलती है? आंसर रहेगा यमुना नदी। कौन सा शहर गंगा के तट पर बसा है? कौन सा शहर गंगा के तट पर बसा है? आंसर आपका रहेगा कानपुर। तो इसमें वे प्रश्न हैं जो कि पिछले प्रतियोगी परीक्षाओं में बार-बार देखे गए हैं, तो सबकी तैयारी आप अच्छे से कर लें। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।